जय हिंद। इस वीडियो में हम बात करेंगे computer ऑटोमेटिक restart हो जा रहा है, यानी डेस्कटॉप पीसी जो है ऑटोमेटिक बंद हो जा रहा है। इस सिचुएशन में क्या करें? computer स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ देर चल रहा है, ऑटोमेटिक बंद हो जा रहा है। इस पर क्या प्रॉब्लम होता है? इसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम होता है जो सीपीयू रहता है ओवर हीटिंग पे ट्रिप मतलब स्विच ऑफ हो जाता है, यानी restart कर देता है computer को, ठीक है। तो इस सिचुएशन में क्या करें? सबसे पहले देखिए, कोई भी computer हो, लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, सेम है। क्या होता है, restart हो जाता है, चलते चलते बंद हो जाता है। देखिए इसको स्टार्ट करेंगे, देखिए चालू होगा बट वन मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट बट बंद हो जाएगा। इस सिचुएशन में उसको कैसे ठीक करते हैं इस वीडियो में हम सीखेंगे। देखिए ये स्टार्ट हो गया, डिस्प्ले आ रहा है, ठीक है, बट ये restart कभी कभी restart हो जा रहा है, चल रहा है बंद हो जा रहा है। मेन कोई काम कर रहे हैं, काम करते वक्त बंद हो जा रहा है, यानी कोई एक्सेल, पावर पॉइंट या टेली और यूज हो रहा है, ठीक है, तो उस समय क्या हो रहा है, बंद हो जा रहा है। तो इस सिचुएशन में इसका क्या करेंगे, इसको स्विच ऑफ कर दे। देखिए शॉर्टकट से भी बंद कर सकते हैं, इसका यहाँ पे पावर कट कर दे। इस, इस, इसके बाद क्या कर देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें सबसे पहले इसका सीपीयू फैन हम खोल देंगे, ठीक है, जो इसको कूलिंग करता है सीपीयू फैन, इसको खोलेंगे। ये इसमें एक पेस्ट लगाएंगे, हीट्स, हीटसिंक पेस्ट होता है जो हम थर्मल पेस्ट बोलते हैं, ठीक है। इसको लगाने से क्या होगा, जो ओवर हीटिंग होगा उसको ये कूलिंग करेगा, ठीक है। देखिए प्रोसेसर पूरा हीट हो गया है, पूरा हीटिंग प्रोसेसर है, इतना हीट है कि इसको हाथ टच करने पर लग रहा है एकदम सौ सेंटीग्रेड पे हीट हो गया, ऐसा लग रहा है जैसे। तो ये थर्मल पेस्ट है, इसको पेस्ट जैसे हम टूथपेस्ट लेते हैं ना, वैसे इसको लेके उस पर हल्का लगा देंगे और फैन में भी लगा देंगे, सीपीयू फैन के बैक साइड में जो एल्युमिनियम का जो रहता है बॉडी, देखिए इसको हल्का निकालेंगे, देखिए ये यही पेस्ट आपको restart problem को सॉल्व कर देगा। इतना सा प्रॉब्लम के लिए हम लोग जाते हैं तो चार सौ पाँच सौ यानी आपको आठ सौ रुपया तक का बिल बैठा देता है रिपेयर दुकान वाले। इसमें कुछ नहीं, एक थर्मल पेस्ट से आप खुद रिपेयर कर सकते हैं computer को। देखिए ये पेस्ट अच्छी तरह लगाएंगे, ये पेस्ट मार्केट में आपको मिल जाएगा, जहाँ computer रिपेयर होते हैं वहाँ पे ये पेस्ट मिल जाएगा आपको। देखिए ये पेस्ट लगाने के बाद उसको सीपीयू के ऊपर फैन को देखिए यहाँ भी पेस्ट लगा रहता है। देखिए ये आपका चिपसेट है, साउथ ब्रिज ये है, उधर नॉर्थ ब्रिज चिपसेट है, सीपीयू के बगल में है, साउथ नॉर्थ है, ठीक है। देखिए इसको अच्छी तरह से चारों तरफ लगा देंगे। इसके बाद इसको यहाँ पे लॉक करेंगे, दोनों साइड से इसको होल्ड कर देंगे, लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद इसका कनेक्शन दे देंगे। अगर इसका कनेक्शन नहीं देंगे फिर भी restart होने लगेगा। मान लीजिए आप हीटसिंक पेस्ट लगा दिए, थर्मल पेस्ट लगा कर ये कनेक्टर नहीं कनेक्ट किए, अगर फ़ैन नहीं घूरेगा तो फिर भी restart होगा। कभी-कभी फ़ैन के वजह से होता है, कभी-कभी पेस्ट के वजह से होता है, इसको ध्यान रखना होगा। अब इसको स्टार्ट करेंगे, अब ये चलेगा और Restarting problem सॉल्व हो गया। देखिए अब बंद नहीं होगा। देखिए यहाँ पे एक सिग्नल देता था कि आपका पचास डिग्री से ऊपर हो गया है आपका टेम्परेचर तो restart हो जाता था। विंडोज़ चालू होने में बहुत टाइम लगता था, लेकिन बट अब टाइम नहीं लगेगा, अब ऑटोमेटिक और फास्ट काम करेगा। देखिए तो इसको कैसे इसको ठीक किए, रिपेयर किए, देख लीजिए रिपेयर किए हैं, इसमें कुछ किए नहीं, बस इसमें एक पेस्ट लगा के इसको प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिए हैं। कभी-कभी फ़ैन के वजह से होता है, फ़ैन भी चेंज करना पड़ता है, ठीक है। एट द लास्ट टाइम में प्रोसेसर चेंज करना पड़ता है। प्रोसेसर का इतना बड़ा फॉल्ट नहीं, इसमें थोड़ा थोड़ा मोड़ा फॉल्ट था, छोटा मोटा फॉल्ट था। देखिए स्टार्ट हो गया है computer. अब यहाँ से आप कोई भी काम कीजिए, अब restart नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी। देखिए।